नेक्स्ट क्वेश्चन है, the average weight of 50 boys in a class is 45 kg। 50 student हैं, 50 बॉयज़ हैं, ठीक है ना, और उनका एवरेज वेट कितना है, 45 kg। तो मतलब हर एक बॉय, बॉय का क्या है, 45 kg क्या है, वेट है, ठीक है ना। एवरेज का मतलब होता है हर एक टर्म पे इक्वल वैल्यू, ठीक है। लेकिन क्या हुआ, 50 में से एक बच्चा चला गया, ठीक है, तो बचे कितने, 49, ठीक है। एक बच्चा जो गया है उसका शुरू में वेट कितना था एवरेज के अकॉर्डिंग 45, और 49 जो बच्चे हैं उनमें प्रत्येक का वेट कितना है वो भी 45, ठीक है ना। ये क्या है, ईच, राइट। 45 के डिवाइड में ये क्या है, मैंने ईच लिख दिया ताकि प्रत्येक बच्चे का, ठीक है, ये 49 बच्चों का नहीं है, 49 बच्चे में प्रत्येक बच्चे का 45, ठीक है। ये किसके अकॉर्डिंग है, स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग कि 50 बॉयज़ हैं, हर एक का एवरेज 45 kg है, राइट। मतलब ओवरऑल एवरेज 45 kg है, तो मतलब हर एक का जो वेट आ गया 45 kg है। अब क्या बोला गया है, when one boy leaves the class the average reduce by hundred K G, sorry hundred gram. जब एक बच्चा, एक बच्चा छोड़ के गया तो एवरेज कितना ग्राम कम हुआ, 100 ग्राम, ठीक है। एवरेज जो होता है हर एक टर्म पे होता है, ठीक है। तो कितने बच्चे बचे, 49, इस तरह से 49 बचे, एक से 49, तो एक बच्चे के ऊपर 100 ग्राम कम हो रहा है तो 49 के ऊपर कितना होगा, एक बच्चे के ऊपर 100 ग्राम कम हुआ, 10 के ऊपर 1 केजी होगा, 49 के ऊपर कितना कम होगा, 4.9 केजी, ठीक है। 4.9 केजी क्या हुआ, कम हुआ। तो ये कम क्यों हुआ, कम क्यों हुआ, क्योंकि जो व्यक्ति गया है उसके साथ कुछ वेट भी था, एक्स्ट्रा वेट। उसका जो देख एवरेज में तो उसका वेट 45 था, बट वो जब अकेला गया तो 45 केजी तो एवरेज था, यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा वेट भी था जिसकी वजह से 49 बच्चों का एवरेज घट गया। तो 49 बच्चों का एवरेज जो 100 ग्राम कम हुआ था वो कितने वेट की कमी की वजह से हुआ था, 4.9 केजी की वजह से। तो ये 4.9 केजी यहाँ पे आएगा। तो कितना आया, जो एक बच्चा गया था उसका वेट कितना आया, जोड़ दीजिए दोनों, 49.9 केजी, ठीक है ना। तो ऑप्शन जो डी है वो सही आंसर है।